हिंदुस्तानी रिपोर्टर के साथ जुटने के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को दबाईए आखीर बेकार साबित हुआ लाखो रुपे खर्च कर मुम्रा शहर के लिए बनाया गया डैम असलाम वालेकूम हिंदुस्तानी रिपोर्टर में आपका स्वागत है मैं हिंदुस्तानी रिपोर्टर से सभिया हुसेन शेक हम बता रहे हैं मुम्रा में बनाये गये डैम को तोड़े जाने की खबर कुछ सालों पहले सत्ताधारी पार्टी एन सीपी के मुम्रा कलवा विधान सबा अध्यक शमीम खान और नगर सेवक अश्रब शानू पठान ने मुम्रा के खड़ी मशीन पहाडी पर एक डैम बनाने की मांग की थी जिसे वन विभाग और ठाने मनपा विभाग ने लगबक साथ लाक रुपे की लागत से बनाया था उस वक्त एन सीपी के मुम्रा कलवा अध्यक शमीम खान और नगर सेवक शानू पठान ने कहा था इस डैम को बनाने का मकसद बरसात का पानी डैम में जमा करके मुम्रा शहर के लोगों को पीने का पानी मोहिया करना था मगर डैम बनने के बाद ये डैम पिकनिक स्पोर्ट बन गया और इसे हाथसो का डैम खूनी डैम के नाम से पुकारा जाने लगा कई मोते हुई जिनमें युवाओ की संक्या जादा थी डैम बनने के बाद जिस मकसद से ये बनाया गया और सत्ताधारी पार्टी NCP के अध्यक्ष शमीम खान और नगर सेवक शानु पठान ने बड़े बड़े सपने दिखाए के इस डैम से मुमरावासियों को पानी की किलत से निजात मिलेगी मगर जब से डैम बना इस डैम से ना तो मुमरावासियों को पीने का पानी मिला ना कभी इसके लिए कोई योजना बनाई गई और अब पीने का पानी जमा करने के नाम पर बना हाथसो का डेम या खूनी डेम तोड़ दिया गया है इसे क्यों तोड़ा गया और किसके कहने पर तोड़ा गया इसका ना तो खुलासा किया गया है और ना कोई कारण बताया गया है इससे साबित होता है कि कैसे विकास के नाम पर लाखो रुपे का फंड लाकर खर्च किये जाते है और उन्हें कैसे बरबाद किया जाता है ये थी हमारी आज की लाखों रुपे खर्च करके बनाए गए डैम को तोड़े जाने की जानकारी देने वाली खबर जल्द ही आजीर होंगे हम अपनी अगली खबर के साथ